हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A34 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क की प्रॉब्लम आती है ना, तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है ना, कभी कभार ये ठीक से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे फ़ोन में नेटवर्क की प्रॉब्लम आती है। ठीक है, तो मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे आपको टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में आपको रीसेट लिखना है। ठीक है, आपको नीचे की साइड रीसेट का ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये रीसेट नेटवर्क सेटिंग पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट पे टैप करना है। नीचे लिखा हुआ आ जाएगा नेटवर्क सेटिंग रीसेट। इस तरीके से आपको मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे आपके फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब दोस्तों अगला प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है। फोन को रीस्टार्ट करने के लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है थोड़ी देर तक, आपका ये वाला पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों अगला काम ये करना है, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सिम कार्ड होता है ना, मोबाइल फ़ोन के सिम कार्ड को मोबाइल से बाहर निकाल के उसे अच्छे से ठीक तरीके से लगा के सिम ट्रे पे और फिर वापस से मोबाइल में लगा देना है, इससे भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। ठीक है, अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर एक कनेक्शन का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको ये मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको ये एक्सेस पॉइंट नेम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन टैप करना है। एक छोटा सा पेज ओपन होगा, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट का ऑप्शन टैप करना है। नीचे एक पेज आएगा रीसेट एपीएन सेटिंग का, इसमें आपको रीसेट पे टैप करना है। आपको नीचे लिखा हुआ आ जाएगा APN setting reset to default. इस तरीके से आपको मोबाइल फोन की ना एपीएन सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेट ना होने के कारण भी हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियां आने लगती है। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है। देखिए सबसे पहले आपको मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू कर लेना है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको नीचे की साइड ये सॉफ्टवेयर अपडेट, ये वाला ऑप्शन सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप करना है। इसके अंदर आपको डाउनलोड इंस्टॉल पर टैप करना है। यहाँ पर आपको इस वाले पेज पर अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को है ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट कर देना है, अदरवाइज फोन को रीसेट नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे रीसेट का ऑप्शन शो होगा, रीसेट पर टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा और रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको मोबाइल फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है।
पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करेंगे तो इससे आपके फ़ोन की नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपने जिस कंपनी का आपने सिम कार्ड ले रखा है ना, जिस कंपनी का भी आपने सिम कार्ड ले रखा है उस कंपनी के सर्विस प्रोवाइडर या कस्टमर केयर होता है उसको कॉन्टैक्ट कर लेना। ये एक लास्ट ऑप्शन बचता है, सर्विस प्रोवाइडर या कस्टमर केयर को कॉन्टैक्ट करना, ठीक है ना। सिम कार्ड का जो कस्टमर केयर होता है, ठीक है।